इस वीडियो में class ninth ML Aggarwal ICSE board की बुक से यहाँ पर class question nine, ten, eleven and twelve solve किया गया है। यदि क्वेश्चन, चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number nine, find the greatest and smallest real numbers among the following real numbers. तो इनमें से पता करना है कि कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। देखिए आप पता तभी कर पाएंगे इनमें से कौन बड़ा है कौन छोटा है जब ये सेम जैसे दिखने लगे, क्योंकि सेम तरह से दिख नहीं रहे हैं, तो सबको हमें सेम जैसा बनाना पड़ेगा। तो क्या करना होगा हमें, यहाँ पर देखिए रूट के बाहर जो नंबर्स दिए हुए हैं, रूट के बाहर उनको अंदर डालना होगा। तो सा, सारे के सारे रूट में आ जाएंगे, फिर सेम जैसे दिखने लगेंगे, फिर हम कंपेरिजन आसानी से कर सकते हैं। ओके, तो let us do that. तो यहाँ पर देखिए टू को अंदर ले जाने के लिए हमें टू टाइम्स मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और यहाँ पर तो पहले पहले हमें इस रूट टू को ऊपर ले जाना होगा न्यूमरेटर में। तो three into under root two upon, ये हमने डिनोमिनेटर में रेशनलाइज कर दिया ताकि नीचे वाला नंबर रेशनल हो जाए। उसके बाद यहाँ पर माइनस रूट सेवन और अंडर रूट फिफ्टीन। अब यहाँ पर हम मल्टीप्लाई कर लेंगे, फोर थ्री ट्वेल्व, यहाँ पर हो जाएगा three upon two under root two. तो यहाँ पर हमने थ्री बाई टू को भी अंदर कर लिया, तो two into three by two into three by two, दो बार मल्टीप्लाई करना होता है, तो ये मल्टीप्लाई कट गया यहाँ पर। अब यहाँ पर आपको सेम तरह से दिखने वाले नंबर्स मिल गए। तो यहाँ पर हमें नाइन अपॉन टू मिला, इसको डेसिमल के फॉर्म में कर लेते हैं, तब जा कर के हमें कंपेरिजन करना आसान हो जाएगा। तो यदि डेसिमल फॉर्म कन्वर्ट करेंगे तो मिलेगा फोर पॉइंट फाइव। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, सारे के सारे सेम तरह से दिखने वाले नंबर्स मिल गए हैं और सारे के सारे अंडर रूट के अंदर हैं। जब अंडर रूट के अंदर हैं तो देखिए कि कौन सा सबसे बड़ा है। तो देखिए निगेटिव होगा वह नंबर तो स्मॉलेस्ट होगी, डायरेक्टली देख कर बता सकते हैं। तो this is the smallest, but which is the greatest. अब देखना होगा जो पॉजिटिव हैं उनमें से कौन सा बड़ा है अंडर रूट के अंदर। तो देखिए यहाँ पर अंडर रूट फिफ्टीन, जो फिफ्टीन है वो बड़ा है फोर पॉइंट फाइव से भी और ट्वेल्व से भी, इसलिए अंडर रूट फिफ्टीन ग्रेटेस्ट है। This is the greatest. तो ये हमारा फर्स्ट हो गया, फर्स्ट पार्ट। सेकेंड पार्ट करते हैं। सेकेंड पार्ट में देखिए सेम वैसे ही करना है। तो सबसे पहले हम जो अंडर रूट के बाहर जो नंबर होता है उसको अंदर करते हैं। यहाँ पर थ्री को हमने अंदर डाला तो दो, दो बार करके मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। यहाँ पर देखिए इसको वाले रेशनलाइज करना पड़ेगा, तो हमने यहाँ पर रेशनलाइज कर लिया माइनस फोर, उसके बाद से फोर अपान थ्री और अंडर रूट फाइव, यहाँ पर फोर बाई थ्री को अंडर, अंदर डाला तो दो बार मल्टीप्लाई कर दिया। यहाँ भी देखिए थ्री बाई टू को भी दो बार मल्टीप्लाई कर दिया हम। अब यहाँ पर सिंप्लीफाई करते हैं, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा जो माइनस फोर है इसको भी हम स्क्वायर रूट के फॉर्म में लिखेंगे। तो कैसे लिखेंगे, माइनस ऑफ अंडर रूट, ये फोर इंटू फोर मल्टीप्लाई कर दीजिए दो बार अंडर रूट के अंदर, है ना, ये बाहर ही है, अंडर रूट में जीरो है यहाँ पर, तो ये हो जाएगा फोर इंटू फोर, ऐसा लिख सकते हैं। सबको अंडर रूट के अंदर लिखना है। यहाँ हो जाएगा फोर सिक्सटीन, सिक्सटीन फाइव जा एट्टी, एट्टी अपन नाइन, थ्री जा नाइन, थ्री जा ट्वेंटी सेवन अपन फोर। अब यहाँ पर नाइन बाई फाइव को अंदर करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा ऐसा, फिर यहाँ पर फाइव से फाइव कैंसिल हो जाएगा और यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे और डेसिमल के फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे तो फाइनली मिल जाएगा हमें ये नाइन नाइन जा एट्टी वन अपन फाइव होगा और नाइनटीन एट्टी वन अपन फाइव होगा। तो यदि हम कन्वर्ट करेंगे डेसिमल में तो मिलेगा हमें तीन पॉइंट टू, यहाँ होगा माइनस सिक्सटीन, यहाँ पे होगा under root of eight point eight eight dot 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 ये होगा और अंडर रूट ऑफ यहाँ पे होगा। देखिए हमने यहाँ पर जब स्क्वायर रूट के अंदर सबको रिप्रेजेंट कर लिया तो देख सकते हैं कि जो मोस्ट नेगेटिव होगा वही होगा स्मॉलेस्ट। देखिए यहाँ पर minus minus under root eighteen, this is the smallest, क्योंकि दो ही नंबर हैं जो नेगेटिव हैं, माइनस अंडर रूट एटीन और माइनस अंडर रूट सिक्सटीन, तो इनमें से ये स्मॉलेस्ट हो गया। अब देखिए जो पॉजिटिव में है उनमें से ग्रेटेस्ट कौन है, अंदर वाला नंबर, तो sixteen point two is the greatest among all these positive numbers, तो ये नंबर हो गया ग्रेटेस्ट। ऐसा करने के बाद आप आसानी से फाइंड कर सकते हैं कौन सा ग्रेटेस्ट है कौन सा स्मॉलेस्ट है। ठीक है, आपको अंदर ले जाना है ऐसे ही सिंपली। और नंबर्स यदि रेशियो के फॉर्म में आते हैं, Rational नंबर के फॉर्म में, तो उसको डेसिमल में कन्वर्ट कर लीजिएगा, तभी आपको सही सही आंसर मिलेगा। ओके, चलिए question number ten, write the following numbers in ascending order. तो इन सभी को हमें असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, अंडर रूट टू है, अंडर रूट थ्री है, अंडर रूट फिफ्टीन है, मतलब कहीं पर क्यूब रूट या फोर्थ रूट नहीं है। तो ऐसे क्वेश्चंस में सिंपली करना क्या होता है कि जो बाहर जो नंबर होता है अंडर रूट के बाहर, उसको अंदर करना होता है और सेम तरह के दिखने लगते हैं अंदर करने के बाद। जब सेम तरह के दिखने लगेंगे तो कंपेरिजन करना एकदम आसान हो जाएगा, फिर हम असेंडिंग ऑर्डर में कन्वर्ट अरेंज कर सकते हैं। ओके, तो let us do this. तो पहले पहले हम अंडर रूट के अंदर इसको इंसर्ट करेंगे, तो two into three into three हो जाएगा ये, यहाँ हो जाएगा three into two into two, है ना। स्क्वायर रूट के अंदर जाता है तो डबल हो जाता है, तभी तो बाहर निकलता है सिंगल। आप इसको जानते हैं, ये हो गया फिफ्टीन, ये हो गया फोर। अच्छा, फोर को भी स्क्वायर रूट के अंदर रख देंगे, फोर को यदि स्क्वायर रूट के अंदर करेंगे तो फोर इंटू फोर ये भी होगा। ओके, अब यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लीजिए, कितना आएगा, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, फोर थ्री जा ट्वेल्व, अंडर रूट ट्वेल्व, ये हो गया अंडर रूट फिफ्टीन, ये हो गया अंडर रूट सिक्सटीन। तो आप यहाँ पर अरेंजमेंट आसानी से कर सकते हैं। तो जब इन नंबर्स को हम असेंडिंग ऑर्डर में लिखेंगे तो सबसे पहले छोटा लिखना पड़ेगा। इन सभी में सबसे स्मॉलेस्ट कौन है, ये रहा अंडर रूट ट्वेल्व। सबसे पहले लिख दीजिए अंडर रूट ट्वेल्व। उससे बड़ा कौन है, अंडर रूट फिफ्टीन। इससे बड़ा कौन है, तो अंडर रूट सिक्सटीन। और इससे बड़ा कौन है, अंडर रूट एटीन। लेकिन ये लिखने के बाद अब हमें इसको, इसके करस्पॉन्डिंग जो नंबर्स थे उनको लिख देना है। अंडर रूट ट्वेल्व के बाद क्या था, टू रूट थ्री, ये है two root three. Under fifteen कहाँ है, ये है, तो आपका रूट फिफ्टीन तो वैसे ही था। अंडर सिक्सटीन के लिए फोर लिख दीजिए। अंडर रूट एटीन यहाँ पर three root two. This is the arrangement in ascending order of these numbers. Okay, चलिए नेक्स्ट करते हैं सेकेंड पार्ट ऑफ दिस। देखिए यहाँ भी स्क्वायर रूट है, स्क्वायर रूट है, यहाँ भी स्क्वायर रूट है, यहाँ स्क्वायर रूट है। सेम चीज जो यहाँ पे किए थे वही यहाँ भी करेंगे। Let us do this. तो हमने अंडर रूट के अंदर सारे नंबर जो बाहर थे उनको अंदर कर लिया, तो ऐसे हो गया। अब यहाँ मल्टीप्लाई कर लेंगे। देखिए ऐसा करने के बाद आप देख सकते हैं कि कौन सा स्मॉलेस्ट होगा। जो नंबर अंदर के, जो स्क्वायर रूट के अंदर जो नंबर स्मॉलेस्ट होगी वही सबसे स्मॉल होगा। तो नंबर्स को यदि असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे तो हमें मिल जाएगा। सबसे पहले लिखना होगा under root sixteen, this is smallest. After this under root eighteen, after this this one under root forty eight, after this under root fifty. अब इनके करस्पॉन्डिंग जो नंबर्स हैं यहाँ पर उनको यहाँ लिख दीजिए, क्योंकि एग्जैक्टली हमें इन्हीं को तो अरेंज करना है। तो अंडर सिक्सटीन के करस्पॉन्डिंग कौन सा था, अंडर रूट ये four, four is smallest actually. Under root eighteen, eighteen है थ्री रूट टू। आप देख रहे हैं यहाँ पर फोर, फोर छोटा है थ्री रूट टू से। कैन यू इमेजिन, ऐसे देख करके हम पता नहीं कर पाते। देखिए under thirty two, two root eight और टू रूट एट बड़ा है थ्री रूट टू से भी। फोर्टी एट, अंडर फोर्टी एट ये फोर रूट थ्री, Four root three, fifty, under fifty is under fifty, it is given like this. Okay, हमने ये अरेंजमेंट कर लिया। This is your ascending order arrangement of these numbers. ठीक है, यदि कोई भी डाउट है तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, और यदि सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए। और चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Question number 11, write the following real numbers in descending order. तो हमें डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखने के लिए सबसे पहले हमें इनको सेम तरीके से दिखने वाले नंबर्स बनाने होंगे, जैसे कि हम पहले क्वेश्चन नंबर 10 में बताए हैं, ठीक वैसे ही करना है। चलिए करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर नाइन अपॉन रूट टू है, यदि डिनोमिनेटर में अंडर रूट का कोई नंबर है तो उसको पहले रेशनलाइज कर लेंगे। रेशनलाइज करने के बाद हमें मिलेगा nine upon two root two comma all these numbers. अब हमें क्या करना है कि अंडर रूट के अंदर ये जो है नाइन अपॉन टू इसको अंदर भेजना है। ठीक है, इन सारे नंबर्स को जो अंडर रूट के बाहर हैं, ये, ये और ये और ये, इन चारों को अंडर रूट के अंदर भेजिए। तो यहाँ पर हमने ऐसा लिख लिया, केवल जो बाहर है उनको दो बार मल्टीप्लाई कर देंगे स्क्वायर रूट के अंदर। ठीक है, तो यहाँ पर अब मल्टीप्लाई करने के बाद क्या मिलेगा, देखिए यहाँ से एक टू कैंसिल हो जाएगा एक टू से, तो मिलेगा हमें अंडर रूट नाइन नाइन जा एट्टी वन अपॉन टू। तो यहाँ देखिए हमें अंडर रूट के अंदर सबको हमने कर लिया है, बट हमें डायरेक्टली यहाँ देख करके पता नहीं चल पाएगा कि कौन सा मैक्सिमम, कौन सा ग्रेटेस्ट है, कौन सा स्मॉलेस्ट है। तो क्या करना होगा, सबसे पहले हमें इसको डेसिमल के फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा। तो यदि हम इसको डिवाइड करते हैं और डेसिमल के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो हमें मिलेगा एट्टी वन अपन टू मिल जाएगा forty point five and forty five upon four का वैल्यू डिवाइड करेंगे तो eleven point two five and forty eight तो वैसे ही रहेगा। फिफ्टी फोर पॉइंट फाइव की जो डेसिमल रिप्रेजेंटेशन होगा टेन पॉइंट एट। तो अब यहाँ पर आप आसानी से देख करके बता सकते हैं कि कौन सा ग्रेटेस्ट है। दिस इज ग्रेटेस्ट. तो डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है हमें। डिसेंडिंग ऑर्डर में यदि लिखना हो, डिसेंडिंग ऑर्डर, ओके, तो हमें सबसे पहले क्या करना होता है, सबसे पहले लेना होगा इन सभी में से बड़ा नंबर। तो ये अंडर रूट फोर्टी एट पहले लिखेंगे, अंडर रूट फोर्टी एट के बाद मिलेगा under root forty point five, this one. इसके बाद हमें ये मिलेगा under root eleven point two five. तो हमने इन सभी को डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज कर लिया। देखिए अंडर रूट फोर्टी एट किसके करस्पॉन्डिंग है उन सबको लिख लीजिए। अंडर रूट फोर्टी एट करस्पॉन्डिंग है यहाँ पर फोर रूट थ्री। ये आपका है descending order arrangement of these numbers. चलिए इसका सेकंड पार्ट करते हैं। देखिए इस पार्ट में भी आपको यहाँ पर रैशनलाइज करना होगा। अब यहाँ पर रूट के बाहर जो नंबर्स हैं five one three, seven one three and minus one and three and two, इन सभी को हम रूट के अंदर इंसर्ट करेंगे।
तो हमने यहाँ फाइव वन थ्री को टू टाइम्स मल्टीप्लाई कर लिया, seven upon three two times, और यहाँ पर तो बाहर वन है तो वन जाएगा तो उतना ही रहेगा। थ्री रूट फाइव करेंगे तो यहाँ पर टू टाइम्स थ्री हो जाएगा, यहाँ टू टाइम्स टू हो जाएगा। अभी आप मल्टीप्लाई कर लेंगे और जहाँ पे कैंसिल करने लायक रहेगा वहाँ कैंसिल भी कर देंगे थोड़ा, तो हमें मिल जाएगा फाइनली। देखिए हमें अंडर रूट के अंदर सारे नंबर्स मिल चुके हैं, बट हमें इनको डेसिमल के फॉर्म में लिखना होगा, तभी हम इनको अरेंज कर पाएंगे डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो यहाँ पर डिवाइड कर लेंगे और डिवाइड करने के बाद डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे। यहाँ पर देखिएगा ट्वेंटी फाइव वन थ्री को यदि डेसिमल फॉर्म, फॉर्म में करेंगे तो eight point three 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 dot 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 आएगा, मतलब कि यह जो है non terminating, non terminating, uh, decimal expansion of rational number है। और यहाँ भी हम ten point eight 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 ला सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमने लिख दिया। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा इसमें से सबसे ग्रेटेस्ट जो ग्रेटेस्ट है वो कौन सा है, तो ग्रेटेस्ट जो है ये है अंडर रूट फोर्टी फाइव। सबसे पहले लिखेंगे ग्रेटेस्ट, तो ये हो जाएगा अंडर रूट फोर्टी फाइव। उसके बाद अंडर रूट फोर्टी फाइव से छोटा अंडर रूट ट्वेंटी एट। तो यदि हम करस्पॉन्डिंग नंबर्स लिखेंगे तो क्या मिलेगा, सबसे पहले अंडर फोर्टी फाइव, तो ये है आपका थ्री रूट फाइव। ओके, सबसे पहले नंबर मिल गया हमें थ्री रूट फाइव। उसके बाद हमें रूट ट्वेंटी एट, तो रूट ट्वेंटी एट यहाँ पर है तो ये, अ, टू रूट सेवन। तो ये हमारे अरेंजमेंट हो जाएगा descending order. This is your descending order arrangement of these numbers. Okay, now come to the next question. Question number twelve, arrange the following numbers in ascending order. यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर रूट के ऑर्डर्स चेंज हो रहे हैं, मतलब यहाँ पर क्यूब रूट है, यहाँ पर स्क्वायर रूट है और यहाँ पर सिक्स रूट है। तो जब रूट्स के ऑर्डर्स अलग-अलग हों तो हमें अलग तरीके से इसको अरेंज करना होता है या सॉल्व करना होता है। कैसे करेंगे पहले तो सबको सेम तरह से दिखने वाले नंबर बनाने होंगे, ये तो कंफर्म है, ये तो मतलब एक प्रिंसिपल है इन सभी में, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस में हमें सेम तरह के नंबर दिखने वाले बनाने ही होते हैं, बट यहाँ पर जो जब रूट के ऑर्डर्स चेंज हो रहे हों तो वहाँ पे अलग तरीके से हमें करना होता है। कैसे करना होता है, लेट अस सी। सबसे पहले हम इनको ऐसे लिख लेंगे, जैसे कि हम यहाँ पर लिख सकते हैं इसको two to the power one upon three, okay. यहाँ लिख सकते हैं three to the power one upon two, यहाँ लिख सकते हैं five to the power one upon six, okay. इनका मतलब यही होता है, ओके। अब यहाँ पर जो डिनोमिनेटर है, डिनोमिनेटर में देखिए क्या दिया हुआ है, तो थ्री है यहाँ पर, टू है, सिक्स है। इन तीनों का हम निकाल लेंगे एलसीएम।
थ्री टू और सिक्स का एलसीएम जो होगा वो क्या आएगा, three one three and three से करेंगे वन वन वन, मतलब कि सिक्स आएगा एलसीएम। जब सिक्स आएगा तो हम क्या करेंगे, सभी के जो डिनोमिनेटर है यहाँ पर, जैसे थ्री है, टू है, सिक्स है, इन डिनोमिनेटर को सेम करने के लिए हम सिक्स ला देंगे। सिक्स कैसे लाएंगे, यहाँ पर क्या करना होगा, देखिए two to the power one upon three में न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो नीचे सिक्स आ जाएगा। हमें यही करना है, तो मल्टीप्लाई कर दीजिए तो मिलेगा टू अपान सिक्स, ठीक है, इंटू यहाँ पर करेंगे थ्री टू द पावर, यहाँ पर क्या मल्टीप्लाई कर दें न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में कि सिक्स हो जाए, तो क्या करेंगे थ्री से ऊपर और नीचे भी थ्री से, तो थ्री अपान सिक्स हो जाएगा। यहाँ पर देखिए फाइव टू द पावर, यहाँ मल्टीप्लाई करिए वन में क्या मल्टीप्लाई करें और सिक्स में क्या मल्टीप्लाई करें कि दोनों में डिनोमिनेटर में सिक्स हो जाए, तो यहाँ पर तो वन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि ऑलरेडी सिक्स है यहाँ पर, तो वन अपान सिक्स इसको एज इट इज रख देंगे क्योंकि वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना ही आएगा ना। ओके, अब यहाँ देख रहे हैं कि डिनोमिनेटर क्या है, इक्वल है तीनों का। अब क्या करेंगे, जो इसका न्यूमरेटर है उसको और जो डिनोमिनेटर है उसको दोनों को सेपरेट कर देंगे। जैसे कि हम ऐसा लिख सकते हैं a to the power m upon रहता है तो हम इसको लिख सकते हैं a to the power m multiplied by one upon n, ऐसा लिख सकते हैं हम। जब ऐसा लिख सकते हैं तो हम ऐसा भी लिख सकते हैं a to the power m whole to the power one upon n. Okay, तो ऐसा, ऐसा रहेगा तो हम ऐसा लिख सकते हैं, इसी रूल का यूज करके हम यहाँ पर कन्वर्ट कर लेंगे। तो क्या मिलेगा, टू टू दी पावर टू, ये जो न्यूमरेटर है उसको हमने पावर में ले लिया और whole to the power one upon six, ठीक है। यहाँ पर क्या किया हमने, three to the power three ले लिया अंदर और बाहर हो गया वन अपान सिक्स। यहाँ पर हो जाएगा देखिए five to the power one upon six. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तीनों में जो पावर है वो सेम है। अब पावर यदि सेम है तो बस बेस का कंपैरिजन करके हम पता कर सकते हैं कि कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है, बड़े आसानी से। यहाँ पर हो जाएगा ये टू टू जब four, four to the power one upon six, यहाँ हो जाएगा थ्री थ्री नाइन थ्री twenty seven, twenty seven to the power one upon six, और यहाँ पर five to the power one upon six. तो मेरे ख्याल से मुझे इसको इरेज ही कर देना चाहिए ये। Okay, twenty seven to the power one upon six. अब यहाँ पर देख सकते हैं सबके पावर यदि सेम है तो आप केवल बेस का कंपैरिजन करके बड़ा और छोटा बना सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे बड़ा कौन है, यही है twenty seven to the power one upon six. So arranging in ascending order we will get, नहीं असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे तो सबसे छोटा कौन है, ये है, और इसको पहले लिखेंगे four to the power one upon six, उसके बड़ा कौन है तो ये है five to the power one upon six, और इससे भी बड़ा कौन है जो कि लार्जेस्ट है, twenty seven whole to the power one upon six. अब इनको हम करस्पॉन्डिंग ले लेंगे नंबर्स, तो four root four whole one upon ये यहाँ पर आ जाएगा। तो सो करस्पॉन्डिंगली यदि हम यहाँ पर लें तो मिलेगा हमें cube root of two is the first one and after that this one six root of six root of five, six root of five, after that square root of three. तो square root of three is the largest number and cube root of two is the smallest number among these numbers. ठीक है, खैर हमें तो असेंडिंग ऑर्डर में करना था, तो यही एक तरीका है जिसे हम आसानी से कर सकते हैं, चाहे कैसा भी दिया हो, कितना भी ये six root, fifth root, eighth root दिया हो, आप सबके डिनोमिनेटर्स का एलसीएम निकालिए, उसके बाद से डिनोमिनेटर को सेम करिए, उसके बाद से इसको सेपरेट करिए और उसके बाद से आप यहाँ पर आराम से सिमिलर नंबर्स दिखने लगेंगे और सिमिलर नंबर्स में से आप अरेंजमेंट आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि बेस का कंपेरिजन करना होगा केवल। इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको ये अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, आप अपने दोस्तों को शेयर करिए, और यदि कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए है, ज़रूर करिए। यदि आपको किसी एक्सरसाइज का सोल्यूशन चाहिए तो वो भी आप कमेंट में लिखिए, और यदि आपको कुछ भी डाउट नहीं है फिर भी आप यदि कुछ कमेंट करेंगे तो मेरे लिए अच्छा रहेगा। Thank you so much for watching, bye.